हेल्प से फाइव रेस्क्यू ब्रीथ उस बच्चे को देना है अच्छे से। Hello everyone, my name is firozbi, मैं एक nursing tutor हूँ। तो आज हम इस इस वीडियो में newborn resuscitation step by step हम लोग करने वाले हैं। तो बहुत ही आसानी से सिंपल तरीके से समझने के लिए, और अगर आपको newborn resuscitation step by step बहुत आसानी से समझना है और कभी नहीं भूलना है तो आपको वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना होगा। Resuscitation स्टार्ट करने से पहले मेक श्योर करना चाहिए कि जितने भी इक्विपमेंट यूज़ होने वाले हैं वो वर्किंग कंडीशन में है या नहीं, और और जो इस इन्वायरमेंट में हम newborn Resuscitation कर रहे हैं वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन होना चाहिए ताकि किसी भी तरीके से किसी भी तरीके का कोई संक्रमण ना फैले। तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे पास newborn Resuscitation करने के लिए बेसिक इक्विपमेंट्स क्या-क्या होने चाहिए। तो हमारे पास सबसे पहले होना चाहिए एम्बो बैग, एम्बो बैग होना चाहिए और mask according to face of the baby, ठीक है, बेबी के अकॉर्डिंग इसमें मास्क सेट करना है। और सक्शन इक्विपमेंट होना चाहिए या फिर सक्शन मशीन और स्टेथोस्कोप होना चाहिए, और क्लीन वार्म शीट आपके पास होनी चाहिए, और लैरिंजोस्कोप होना चाहिए, ईटी ट्यूब होने चाहिए, और और कुछ इमरजेंसी ड्रग्स भी होने चाहिए जैसे एड्रेनालिन, सोडा बाइकार्बोनेट्स और नॉर्मल सलाइन वगैरह। तो चलिए इस सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले बेबी को अपने चेस्ट लेवल पे अच्छे से होल्ड करना है, ठीक है। अपने चेस्ट लेवल पे बच्चे को अच्छे से ग्रिप बनाकर पकड़ना है ताकि बच्चा गिरे नहीं और तक, और उसे कोई इंजरी ना हो जाए। चेस्ट लेवल पर हम इसलिए रख रहे हैं ताकि उसका उसका टेम्परेचर भी मेंटेन रहे और हम उसे अच्छे से ऑब्जर्व कर लें। उसके बाद देखिए प्ले, उसको प्लेन सरफेस पे इस तरीके से सुपाइन पोजीशन में लिटा देना है, ठीक है। जैसे और बच्चे का जो सर है, बेबी का जो सर है वो हमारी साइड होना चाहिए और पैर इस तरीके से जैसे आपको इस वीडियो में दिख रहा होगा। तो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, बेबी को ड्राई वार्म शीट से हम क्लीन करेंगे, ठीक है, बेबी को क्लीन करेंगे। उसके बाद क्लीन करने के बाद बेबी की जो बैक है, ठीक है, बैक एरिया को अच्छे से स्टिमुलेट करेंगे, रब करेंगे। जो सुपाइन है, सुपाइन एरिया में हम रब करेंगे। उसके बाद जो पैर की टो है, पैर के तलुओं को रब करेंगे, ठीक है, पैर के तलुओं। कई बार ऐसा होता है बेबी को क्लीन करने के बाद और स्टिमुलेट करने के बाद बच्चा रोने लगता है। अगर बच्चा रो रहा है दैट्स मीन्स ओके। अगर फिर भी बच्चा क्राई नहीं करता है, नहीं रोता है, तब हम क्या करेंगे, उसके बाद सक्शन, तब हम क्या करेंगे, उसके बाद हमें सक्शन करना है। सक्शन सबसे याद रहे, सक्शन सबसे पहले हमें मुंह से करना होता है, उसके बाद नाक से करना होता है। और सक्शन और सक्शन करने का देखो तरीका क्या है। सबसे पहले जो भी सक्शन इक्विपमेंट हमारे पास है उसे स्क्वीज़ कर लेना है। स्क्वीज़ करने के बाद पहले हमें बहुत जेंटली तरीके से माउथ से सक्शन करना है, उसके बाद फिर इसको सीधा करना है। देन फिर से अगर ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन है, हमें अगर ज़रूरत है तो फिर से हम कर सकते हैं। और इसके बाद हमें देन सेम बहुत जेंटली तरीके से नाक से हमें सक्शन करना है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है म्यूकोनियम या एमनियोटिक फ्लूइड बच्चे के मुंह या नाक में रह जाता है, जिस कारण से बच्चा सांस नहीं ले पाता। उसके बाद सक्शन करने के बाद हम बच्चे देखेंगे, अगर बच्चा क्राई कर रहा है दैट्स मीन्स ओके। अगर फिर भी बच्चा क्राई नहीं करता है, नहीं रोता है, तब हम क्या करेंगे, एम्बो बैग से रेस एम्बो बैग से फाइव रेस्क्यू ब्रीथ देंगे, ठीक है। इसके लिए सबसे ज़्यादा पोजीशनिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बच्चे सुपाइन पोजीशन में होना चाहिए, हेड उसका पीछे की तरफ डाउन होना चाहिए, चिन लिफ्ट ऊपर की तरफ, ठीक है, ऐसे ये। और ये बच्चे का, और ये मास्क जो है मुंह और नाक को दोनों को अच्छे से कवर कर ले, ठीक है। ये टू फिंगर्स इस पे होने चाहिए और ये यहाँ ऐसे, और एक हाथ सर पे ऐसे इस तरीके से प्रॉपर, ठीक है। इसके कितनी बार हमें ब्रीथ करना है, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। फाइव रेस्क्यू ब्रीथ हमें देना है। फाइव रेस्क्यू ब्रीथ कर देने के बाद हमें बेबी का स्किन कलर चेक करना है। स्किन कलर अगर फिर भी स्टिल स्किन कलर उसका ब्लू ही है और कोई रेस्पॉन्स नहीं है बच्चे में, तब हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे फिर से रीसक्शनिंग करेंगे, फिर से सक्शन करेंगे। वही सेम प्रोसेस, पहले स्क्वीज करेंगे, पिंच करेंगे और मुंह से सक्शन करेंगे, फिर नाक से सक्शन करेंगे। सेम वही प्रोसीजर हमें फिर से रिपीट करना है। फिर हम फाइव रेस्क्यू ब्रीथ देंगे बच्चे को। वही हेड थोड़ा सा पीछे को नीचे की साइड और चिन ऊपर उठा के एयरवे, एयरवे क्लियर होना चाहिए। कई बार कैसा होता है, सब एम्बो से रेस्क्यू ब्रीथ देते टाइम उसकी पोजीशनिंग सही नहीं होती है, आपको बहुत ध्यान रखना है। हेड टिल उसका सर पीछे की तरफ ऐसे करके, ठीक है, ऐसे ऐसे होना चाहिए, ऐसे नहीं होना चाहिए, ठीक है। बच्चे का सिर उठा के, सिर नीचे को और चिन ऊपर उठा के, और जो मास्क है वो मुंह और नाक दोनों को अच्छे से कवर कर ले। देन हमें कितनी बार, पांच बार, वन टू थ्री फोर एंड फाइव। उसके बाद हम क्या करेंगे, बच्चे की हार्ट रेट चेक करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हम स्टेथोस्कोप के से बच्चे की हार्ट रेट चेक करेंगे, ठीक है। और हम दूसरा क्या है, अगर स्टेथोस्कोप से नहीं कर रहे हैं तो अम्बिलिकल आर्टरी से भी हम हार्ट रेट अम्बिलिकल आर्टरी से भी चेक कर सकते हैं यहाँ से, ठीक।
अगर बेबी ब्रेडिकार्डिया कंडीशन में है तब हम क्या, हमें क्या करना है, कॉल फॉर एक्स्ट्रा हेल्प, हमें हेल्प के लिए किसी को बुलाना है। और हम क्या करेंगे, बच्चे की पोजीशनिंग, ठीक है, उसके बाद क्या करेंगे, बच्चे की जो पोजीशन है वो चेंज कर देंगे। बच्चे को इस तरीके से लेटा देना है। अब बच्चे के पैर हमारी साइड होने चाहिए। चेस्ट कंप्रेशन, फिर हम क्या करेंगे, तीन बार चेस्ट कंप्रेस करेंगे टू थर्ड बच्चे का, वन टू थ्री, तीन बार करने के बाद तुरंत वन ब्रीथ, ठीक है, one two three then breathe. हमारे पास हेल्पिंग स्टाफ भी होता है, तो एक कोई चेस्ट कंप्रेस करेगा वन टू थ्री और दूसरा तुरंत ही एक ब्रीथ, ठीक है, ब्रीथ देगा। तो इसका क्या रेशो रहता है, थ्री रेशो वन का रेशो रहता है, three compression and one breathe. Helping hand नहीं है तो हम चेस्ट कंप्रेशन टू फिंगर से भी कर सकते हैं, टू फिंगर से इस तरीके से one two three breathe, one two three breathe, ठीक है, हम टू फिंगर से भी चेस्ट कंप्रेशन कर सकते हैं, चेस्ट कंप्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे फिर भी बेबी में कोई भी, अगर कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया, बेबी क्राई नहीं करता है, तब क्या करेंगे, फिर से हार्ट रेट चेक करेंगे, ठीक है। अगर फिर भी ब्रेडिकार्डिया में है, ठीक है, बेबी जो है फिर भी ब्रेडिकार्डिया कंडीशन में है, कोई इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ है, तब क्या करेंगे, call for extra help, help बोलेंगे। फिर हम इमरजेंसी ड्रग जैसे कि adrenaline injection, adrenaline according to weight of the baby हम बेबी को लगाएंगे। उसके बाद एड्रेनालिन इंजेक्शन दे रहे होंगे उस टाइम CPR हमें कंटिन्यू रखना है। अगर फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है तो फिर हमें रिपीट करना है, फिर से एड्रेनालिन इंजेक्शन लगाना है बच्चे को। और जैसे कोई भी आईवी कैनुला के थ्रू थ्रू या फिर अगर आईवी कैनुला इतनी जल्दी जल्दी में नहीं लग पा रहा है, बच्चे की वेन नहीं मिल पा रही है, तो हम अम्बिलिकल वेन के थ्रू भी इंजेक्शन एड्रेनालिन दे सकते हैं बच्चे को। अगर फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है और CPR कंटिन्यू है तो हम पाँच मिनट के बाद फिर से रिपीट करेंगे इंजेक्शन एड्रेनालिन, और रखें तीन डोज से ज़्यादा एड्रेनालिन नहीं देना है। और फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आता है तब CPR कंटिन्यू नहीं करते रहना है। फिर क्या करना है आपको, क्या करना है, वेंटिलेटर पर बच्चे को शिफ्ट कर देना है ईटी ट्यूब वगैरह इंसर्ट करने के बाद। और ऐसा नहीं है कि बस CPR दिए जा रहे हैं, सक्शन करे जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। अगर बच्चा जब आपके पास आया था तब से लेके बस 20 मिनट तक ही आप newborn Resuscitation का प्रोसीजर कर सकते हैं। अगर 20 मिनट से ज़्यादा हो गए तब आपको ये newborn Resuscitation का प्रोसीजर स्टॉप कर देना है, कंटिन्यू नहीं रखना है और बच्चे को वेंटिलेटर के लिए शिफ्ट कर देना है। वेंटिलेटर बाद मैं फिर से समराइज़ कर देती हूँ पूरा, फिर से एक बार आप लोग भी मेरे साथ रिवाइज़ कीजिए।
बच्चे को ड्राई वार्म शीट में अपने चेस्ट लेवल पर रखेंगे ताकि बच्चे को हम अच्छे से ऑब्जर्व कर सकें और ग्रिप अच्छी रखनी है ताकि बच्चा गिर ना जाए। फिर उसको इस तरीके से प्लेन सरफेस पे हम बच्चे को रखेंगे और बच्चे को हम क्या करेंगे, क्लीन करेंगे, बेबी को क्लीन करेंगे। उसके बाद बेबी की जो स्पाइन एरिया है उसे रब करेंगे और पैरों के तलवों को रब करेंगे। ये रब करने के बाद बच्चे का हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सक्शनिंग करेंगे। पहले हमें मुंह से सक्शन करना है, फिर नाक से सक्शन करना है। उसके बाद एम्बो बैग की हेल्प से, एम्बो बैग की हेल्प से फाइव रेस्क्यू ब्रीथ उस बच्चे को देना है। अच्छे बच्चे की हार्ट रेट चेक करेंगे या तो स्टेथोस्कोप से या अम्बिलिकल आर्टरी से। अगर फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है बच्चा तो उसके बाद क्या करेंगे, हम हम फिर से फाइव रेस्क्यू ब्रीथ देंगे बच्चे को। अगर और बच्चे की हार्ट रेट चेक करेंगे, अगर वो ब्रेडिकार्डिया में आता है तब क्या करना है, बच्चे की पोजीशन चेंज कर देनी है। ठीक है, बच्चे की पोजीशन चेंज कर देनी है। चेंज करने के बाद उसको चेस्ट कंप्रेशन, चेस्ट कंप्रेस करना है। कितनी बार CPR करना है, थ्री, थ्री टाइम हमें चेस्ट कंप्रेस करना है। One two three and one breathe, three है। अगर फिर भी, फिर भी बेबी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है तब इंजेक्शन एड्रेनालिन हम देंगे और CPR कंटिन्यू रखना है। अगर इस प्रोसीजर को पूरे 20 मिनट हो गए हैं तब आपको CPR स्टॉप कर देना है और ईटी ट्यूब इंसर्ट कर कर वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर देना है। तो आई होप आपको CPR समझ में आया होगा। अगर फिर भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके पूछ सकते हैं। Thank you for.